आज हम अपने ऑफिस में काम कर रहे थे, जिस दौरान हमको हमारे सीनियर ने एक प्रिंट फॉर्मेट डॉक्यूमेंट हमको दिया। कुछ इस प्रकार से वो डॉक्यूमेंट था जिसमें कुछ मोबाइल नंबर्स लिखे हुए हैं, जो कि पूरे पेजेस में ये मोबाइल नंबर लिखे गए हैं। हमको बोला गया कि इन सभी मोबाइल नंबर को तुमको एक्सेल में लेना है, साथ ही में इसमें नाइन वन जो हमारा कंट्री का कोड है वो नहीं लिखा हुआ है, तो उसको भी तुमको ऐड करना है। तो आ, ये तो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है क्योंकि ये तो प्रिंट फॉर्मेट में था और साथ ही में हमको इसमें नाइन वन कोड भी लेना है और काफ़ी कम समय में हमको इस काम को करके बॉस को सबमिट करना है। तो जब मैं कर रहा था तो इस दौरान मुझे एक बेस्ट तरीका मिला जिसकी मदद से हम चंद सेकंड्स के अंदर में इस प्रकार के जितने भी डेटा यदि आपको मिलते हैं, कुछ ही सेकंड्स में इस प्रकार के जितने भी फॉर्मेट आपको मिलेंगे आप इस डेटा को एक्सेल में ले पाएंगे और साथ ही में कुछ यदि चेंजेस करने हैं तो वो भी आप कर पाएंगे। तो मैं आपको यहाँ पे दो तरीका बताऊंगा, तो दोनों तरीका आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होने वाला है। तो सबसे पहले हम जो भी डॉक्यूमेंट रहेगा आपको इसको अपने कंप्यूटर में ले लेना है। किसी भी फॉर्मेट में आप ले सकते हैं। ज़्यादा बेस्ट तरीका होगा यदि आप उसको स्कैन करके पीडीएफ फॉर्मेट में ले लेते हैं। इसके बाद में अब आपको करना है अपना एमएस वर्ड ओपन। अभी हमने बताया कि आपको एक्सेल में लेना है, लेकिन यहाँ पे वर्ड का भी एक थोड़ा सा रोल है जिसकी मदद से ही हम एक्सेल में डेटा को ले पाएंगे। आपको अपना वर्ड एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद में आप फाइल मेन्यू में आइएगा और यहाँ पे आपको आ जाना है ओपन में, और ब्राउज फ्यूचर में जाने के बाद में आप आ जाइए जहाँ पे आपने उस डॉक्यूमेंट को स्कैन करके लिया है। तो यहाँ देखिए स्कैन डॉक्यूमेंट मेरे पास मौजूद है। जैसे हम इसमें ओपन पर क्लिक करते हैं ना, तो वर्ड में एक आपको नोटिफिकेशन आता है। ये बोलता है कि जो मैंने यहाँ पे डॉक्यूमेंट को स्कैन करके रखा है, क्या हम इसको एडिटेबल बनाना चाहते हैं? तो जी हाँ, हम इसको एडिटेबल बनाना चाहते हैं। इस ऑप्शन को आपको ओके कर देना है। जैसे आप ओके करेंगे तो जो भी नंबर्स होंगे वो सभी नंबर्स यहाँ में एडिटेबल फॉर्मेट में वर्ड में आ जाएंगे। अब आपको करना है सिंपली इन सभी नंबर को सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे आपको मिल जाता है क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग, यानी कि इसके अंदर में कोई भी फॉर्मेटिंग यदि किया होगा तो ये उसको क्लियर कर देगा। तो देखिए इस प्रकार से क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग हो गया। अब हम क्या करेंगे, इन सभी नंबर को कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद में अब हम आ जाते हैं अपने एक्सेल में। तो जो हमारा एक्सेल का एप्लीकेशन है इसको हम ओपन कर लेंगे और यहाँ पे हम आके पेस्ट कर देंगे।
तो ये अभी कुछ इस प्रकार से दिख रहा है। तो ये एक नॉर्मल एरर है, मान के चलिए इसको आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करके आप जैसे इसको ड्रैग करेंगे तो आप देखेंगे कि जो भी नंबर हमको एक्सेल में लेना था, जिसके लिए हमको टाइप करते तो काफ़ी ज़्यादा समय लगता, लेकिन हमने इन नंबरों को चंद सेकंड्स के अंदर में देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा नंबर्स है यहाँ पे। इन सभी नंबर्स को हमने चंद सेकंड में एक्सेल में ले लिया। अब चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि हम सेकंड्स के ही अंदर में कैसे इन सभी नंबर्स के आगे नाइन वन का जो हमारा कंट्री कोड है उसको हम लोग ऐड करेंगे। तो देखिए जो भी नंबर्स है सबसे पहले आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद में राइट क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे मिलता है आपको फॉर्मेट सेल। फॉर्मेट सेल के अंदर में जैसे ही आप आएंगे तो आपको यहाँ पे मिल जाता है कस्टम का ऑप्शन। आपको यहाँ कस्टम में आना है और यहाँ जनरल जो लिखा है ना इसको आपको डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद में अब आपको यहाँ पे कंट्री का कोड ऐड करना है। जैसे हम ऐड करने वाले हैं प्लस नाइन वन। अब जो हमारा मोबाइल नंबर होता है वो टेन डिजिट का होता है, तो दस बार आपको यहाँ पे जीरो टाइप कर देना है। तो यहाँ पे हमने दस बार जीरो टाइप कर दिया। अब आपको सिंपली करना कुछ नहीं है, ओके कर दीजिए। तो जैसे ही हमने ओके किया तो आप देखिए कि हमारे नंबर के, यानी जो हमारा पास मोबाइल नंबर था उसके पहले प्लस नाइन वन का कोड ऐड हो गया, जिसके लिए हमको काफ़ी ज़्यादा समय देना पड़ता, लेकिन ये काम तो हमारा चंद सेकंड्स के अंदर में हो गया। तो ऐसी जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिलती रहेंगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिए। तो अब हम बढ़ते हैं अपने अगले ट्रिक की ओर, जिसमें हम जानेंगे नेम के आगे श्री या मिस्टर जो हम रिस्पेक्ट देने के लिए ऐड करते हैं, वो भी आप चाहे तो चंद सेकंड्स के अंदर में जितने भी नेम लिखे हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा हमने यहाँ पे नेम का लिस्ट ऐड किया है, इसमें हमको ऐड करना है। तो ये भी काम आपको सुनने में लग रहा है काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन ये भी काम आप चंद सेकंड्स के अंदर में कर सकते हैं। जैसे सबसे पहले हमको मान के चलिए यहाँ पे सभी नेम के स्टार्टिंग में श्री ऐड करना है, तो हम क्या करते हैं यहाँ पे एक कॉलम ऐड कर लेते हैं और इस कॉलम में हमको जो ऐड करना है वो हम यहाँ पे लिख देते हैं कि श्री हमको ऐड करना है। अब क्या करेंगे, जो श्री हमको ऐड करना है सभी को ड्रैग कर देंगे। तो अभी आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, क्योंकि अभी आपने देखा कि हमने यहाँ पे एक कॉलम लिया है जिसमें हमने श्री लिखा है, लेकिन हमने तो कहा था कि आपको नेम के आगे श्री ऐड करके दिखाएंगे। तो देखिए घबराइए नहीं, हम आपको बताते हैं कैसे करना है। आपको यहाँ पे is equal to लिखना है, यानी कि अगले सेल में जहाँ पे हम इसको ऐड करके रखना चाहते हैं is equal to दीजिएगा, और जो आपने श्री लिखा है इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आपको एंड का सिंबल देना है।
Inverted comma space inverted comma दीजिएगा, फिर से आपको एंड देना है, एंड का सिंबल। उसके बाद में आपको जो नेम वाला सेल है इसको आप सेलेक्ट कर लीजिए और एंटर प्रेस कीजिए। तो जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए यहाँ पे श्री डॉट स्पेस राम यहाँ पे लिखा हुआ आ गया। अब चाहिए हमको सभी में, तो हम सिंपली इसको ड्रैग कर देंगे सभी में। तो जहाँ तक मेरा नेम है वहाँ तक हमने ड्रैग कर दिया। तो देखिए सभी में एकदम प्रॉपर तरीके से नेम के आगे जो हमारा रिस्पेक्टेड वर्ड था ऐड करना चाहते थे वो ऐड हो गया। तो ये दोनों तरीका कैसा लगा हमको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आगे भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिए, ताकि जब भी हम आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस लेकर के आएँ आप उन वीडियो को सबसे पहले देख सकें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।